स्वागत है आपका India Ki Baat में। मैं Abhisar Sharma और मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh. और आज India Ki Baat में तीन मुद्दे आपके सामने। मुद्दा नंबर एक जिसकी हम चर्चा करने जा रहे हैं और बहुत ही अहम मुद्दा है, संसद की सुरक्षा में चूक और मीडिया की बेशर्मी। मुद्दा नंबर दो, मोदी और शाह के सामने भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता धराशायी। क्या अगला नंबर YogiAdityanath का है। और मुद्दा नंबर तीन, धारा 370 पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का राजनीतिक असर क्या होगा। शुरुआत हम संसद में सुरक्षा में जो हुई है चूक उसके साथ करना चाहते हैं। जी हां, संसद में लोकसभा में जब कार्रवाई चल रही थी, अचानक दो लोग जो हैं दर्शक दीर्घा से कूद जाते हैं। समानांतर तौर पर संसद के बाहर ट्रांसपोर्ट भवन पर दो लोग प्रदर्शन कर रहे होते हैं और उनके शब्दों में एक असंतोष बेरोजगारी को लेकर, सरकार की कथित तानाशाही को लेकर, मणिपुर पर उसकी निरंकुशता को लेकर, ये तमाम मुद्दे हैं जिसकी बात की जा रही होती है। और फिर जब ये सब ड्रामा चल रहा होता है तब मीडिया ने अपनी तरफ से एक कॉमेडी शो पेश कर दिया था और वो तस्वीर शर्मिंदा कर रही है देश की मीडिया और देश को भी। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे भाषा से।
अभिसार, एक बात साफ दिखाई दे रही है, अगर हम मीडिया की बात करें, मीडिया के पास वो पहुँचना और जिस तरह से उन्होंने पूरा ड्रामा किया वह, और ये जो पूरा घटनाक्रम हुआ है इसे लेकर जिस तरह की कवरेज है, जिस तरह से चिंताएँ जताई जा रही हैं, इन दोनों में मैं बहुत गहरा कनेक्शन देखती हूं, क्योंकि लगातार एक दूसरे ढंग का नैरेटिव बिल्डअप किया जा रहा है कि ये सारे लोग किसी मकसद से हैं, आंदोलनजीवी हैं, यानी संदेह दोनों घटनाक्रम जोड़कर पेश कर रहे हैं हमारे सामने। पीछे क्या चल रहा है इसकी तफ्तीश होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है यहां पर भाषा कि भाजपा की निगाह से देखें तो चित भी मेरी पट भी मेरी। अब चूँकि जो लोग सामने उभर कर आए हैं वो सब हिंदू हैं, लिहाजा वो आंदोलनजीवी हो गए, अर्बन नक्सल हो गए, जबकि वो एक बड़ी समस्या को देश के सामने पेश कर रहे हैं, वो है बेरोजगारी का, वो है सरकार जिस तरह से अपनी ताकत का इस्तेमाल करती है। और कल्पना कीजिए अगर ये मुसलमान होते तो मीडिया का क्या कवरेज होता और सरकार यानी भाजपा इस पर क्या कह रही होती। Urmilesh जी, क्या इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए, मैं तो सुरक्षा के पहलू को उठाना चाहूँगा। देखिए, नई संसद की बिल्डिंग बनी है, माना जाता है कि पुरानी बिल्डिंग की जगह नई अगर बिल्डिंग बनेगी तो सुरक्षा के बंदोबस्त और चाक चौबंद होंगे, लेकिन इसमें तो जो विजिटर गैलरी है वो इतनी नीचे बनी है कि जंप करके आना बहुत आसान है, और वही हुआ। पहली बात। दूसरी बात कि प्रताप सिन्हा नाम के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट BJP के हैं, उन्हीं के रिकमेंडेशन पर इनके पास बने हैं। बड़ा आश्चर्यजनक है सब कुछ।
भाषा, वाकई आप कल्पना कीजिए ये प्रताप सिम्हा की जगह किसी और Congress के व्यक्ति ने पास मुहैया कराया होता, आप कल्पना कर सकते हैं मीडिया में क्या बवाल हो रहा था।
जी। सिर्फ देशद्रोही हो रहा होता।
एक तरफ नहीं, एक तरफ आपने महुआ मोइत्रा को निष्कासित कर दिया और दूसरी तरफ प्रताप सिम्हा हैं। देखिए, संसद में सुरक्षा में चूक तो है, ये बहुत बड़ा मुद्दा है, उसे हम डिनाई नहीं कर सकते हैं, मगर हम देख रहे हैं कि व्यवस्था किस तरह से फर्क कर रहा है।
जी।
प्रताप सिम्हा बिल्कुल कटघरे में नहीं है।
बिल्कुल कटघरे में नहीं है। और सवाल सबसे बड़ा ये है कि इतनी बड़ी घटना होने के बाद आप देखिए जो दिन उन्होंने चुना, जिस तरह से वो लोग बोल रहे थे, मैं तो इस बात को लेकर भौचक थी कि जो बाहर से जिस लड़की को पकड़ा गया, जो हरियाणा की लड़की है, आप देखिए एक अदना सी कांस्टेबल उनको लेके जा रही है और पूरा मीडिया उनसे बातचीत करते हुए जा रहा है। हम सबने देखा है यहाँ विरोध प्रदर्शन जब होते हैं एक बाइट नहीं दी जाती है, इतना सीरियस मामला है।
मगर वो तो नहीं, अगर आप इसके पीछे बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी देख रही हैं भाषा,
और नहीं नहीं, मैं कॉन्स्पिरेसी नहीं, मैं कह रही हूँ कि आप देखिए कि जिस तरह से इस पे कवरेज करवाई जा रही है और जिस तरह से बताया जा रहा है कि ये लोग आपने जो
हम्म नहीं, मगर ये तो सरकार के, नहीं एक मिनट, सरकार के खिलाफ जाना चाहिए ना, क्योंकि वो बेरोजगारी की समस्या को सामने पेश कर रही हैं।
नहीं जाएगा ना, देखिए नहीं नहीं, और मिले अभिसार देखिए इसमें जो बहुत बुनियादी चीज है, जिस तरह से इनको जोड़ा जा रहा है आंदोलनजीवी कह के, जिस तरह से किसान आंदोलन का नाम आ रहा है, जिस तरह से महिला पहलवानों वाले आंदोलन का नाम आ रहा है, और जिस तरह से इस पूरे को बिल्डअप किया जा रहा है कि बेरोजगार, यानी उनको कौन मूव कर रहा है, बेरोजगारी का मुद्दा कौन उठा रहा है, विपक्ष उठा रहा है ना, विपक्ष का सेंट्रल मुद्दा है।
हम्म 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 ठीक है,
यहाँ पे जो जवाबदेही सरकार की होनी चाहिए थी, सरकार के मंत्रियों की होनी चाहिए थी, गृह मंत्री से सवाल पूछा जाना चाहिए था, वो सब नदारत है।
ठीक, हम्म
मीडिया अपना पूरा ड्रामा चूहा बिल्ली वाला खेल कर रहा है।
बिल्कुल, हम मीडिया की बात करें कुछ देर बाद भाषा, मगर देखिए डिस्ट्रैक्शन किस तरह से खेला जा रहा है। जैसे ये मामला आता है तो मीडिया का तो हमने ड्रामा देखा था, वो एक स्मोक बॉम्ब को लेकर क्या कॉमेडी हो रही थी, उसने देश को शर्मसार किया है। मगर आपने देखा होगा जैसे ही Congress अपनी तरफ से पेश करती, जब ये सारा ड्रामा हो रहा था, Rahul Gandhi जो है वो चुप खड़े हुए देख रहे थे, हिले नहीं डिगे नहीं, वो भी एक अलग ही किस्म की जिसे कहते हैं, जिसे चाटुकारिता है, जो भी कहें आप, मगर फिर उसके जरिए Rahul Gandhi पर मीडिया निशाना साधना शुरू करता है, आंदोलनजीवी शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, उन आंदोलनकारियों की राजनीतिक पृष्ठभूमि की बात की जा रही है। मतलब गजब का डिस्ट्रैक्शन का खेल है।
देखिए, इस देश में इस वक्त जो राजनीतिक संस्कृति है उसमें किसी को कुछ भी कहा जा सकता है। अभी मैंने एक मोहतरमा को सुना जो सत्ताधारी पक्ष की हैं, वो बोल रही थी, बाई चांस मैंने टेलीविज़न थोड़ी देर के लिए खोला था, और वो कह रही हैं कि ये महुआ मोइत्रा के लोग हैं। आई मीन, मैं तो हैरत में रह गया कि कौन क्या कब कह देगा इस सत्ताधारी दल से जुड़ा व्यक्ति या इससे प्रभावित जो माहौल एक है आज का, जिस तरह का माहौल बना दिया गया है, कोई ठिकाना नहीं है इस देश में, कोई लॉजिक की ज़रूरत नहीं है, किसी तर्क की ज़रूरत नहीं है, कोई तथ्य की ज़रूरत नहीं, जो चाहे वो कह दो।
हम्म हम्म
मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये लगता है इस पूरे प्रसंग में, क्योंकि वर्षों मैंने पार्लियामेंट कवर किया है, कि पार्लियामेंट एक ऐसी जगह है, आज उसकी स्थिति जो भी हो गई है डेलिब्रेशन के लेवल की, उसकी बात छोड़ दीजिए, कि जहाँ पे लोग डेलिबरेट करते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव हमारे हैं वो संवाद करते हैं, समस्याओं पर विचार करते हैं, कानून बनाते हैं, उसकी सुरक्षा निश्चित रूप से बहुत मजबूत होनी चाहिए आज के दौर में।
हम्म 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 हम्म
हम एक बार 2001 में देख चुके हैं कि क्या हुआ, वो अलग कहानी है कि उसके बारे में भी तरह तरह की कहानियाँ आती हैं। तो इतने वर्षों के बाद नई बिल्डिंग बनी है, नई बिल्डिंग में आखिर सुरक्षा के चाक चौबंद होने की जो बात है वो तो सारा मिथि टूट गया।
हम्म
आपने जो बनाया है इतना आसान कि जर्मनी से, इजराइल से, न जाने कहाँ कहाँ से मशीनें आई हुई हैं, आखिर
इतनी जाँच होती है,
हम्म
आखिर उन मशीनों का हुआ क्या?
सारा लेकर पहुँच गए।
हम्म
अगर वो लड़के जूते के अंदर वो वो लेकर गए थे अपना क्या बोलते हैं स्मोक का जो कैन, तो उनकी पहचान क्यों नहीं हो पाई?
हम्म हम्म
हमने तो कई देशों में देखा है कि वहां पर फिजिकल चेकिंग कम होती है, जो उपकरण है वही आपको बता देते हैं कि आपके अंदर क्या है क्या नहीं है। आपकी सारी की सारी मशीनरी किस काम की है, पहली बात। दूसरी बात, जो मेजर एक एक प्रश्न है स्ट्रक्चरल इस पार्लियामेंट की बिल्डिंग का, कि जो दीर्घा बनाई गई है उससे जो सभा कक्ष की दूरी है बहुत कम है।
ठीक है। हम्म
ऐसा तो कभी नहीं, आप पुरानी पार्लियामेंट का देख लीजिए, वहां से तो जंप करना असंभव है,
वहाँ से तो आप कल्पना नहीं कर सकते, आप मर जाते हैं वहाँ पर।
हम्म
बिल्कुल जो जंप करेगा वही मर जाएगा।
लेकिन मुझे मुझे एक चीज़ और लग रही है
बिल्कुल। हम्म
तो ये बड़ा
अभिसार,
हाँ
ही भयानक
कि पूरी बहस को देख के लग ही नहीं रहा कि सरकार किसकी है।
हाँ। हम्म
अरे भाई, पार्लियामेंट आपकी, सरकार आपकी, सुरक्षा आपकी, जवाबदेही तो आपके मंत्रियों की बनती है।
हम्म हाँ।
सवाल तो ये पूछा जाना चाहिए कि सुरक्षा में चूक हुई तो जिम्मेदार कौन?
हम्म
आप देखिए पूरी डिबेट जो मीडिया में चली कल, एक व्यक्ति
नहीं।
हम्म
यह सवाल नहीं उठा रहा था कि देश के गृह मंत्री कब जवाब देंगे, सुरक्षा का मामला है। सवाल यह है कि ये जो पूरा का पूरा हुआ है, इसमें तो पूरा बताया जा रहा है कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड कुछ लोग हैं जो किसी किसी आंदोलन से जुड़े हुए हैं या बहुत बेरोजगार हैं, क्योंकि उनकी पृष्ठभूमि सबके पास पूरा बैकग्राउंडर पहुंच जाता है, सारी खबरें पहुंच जाती हैं, मीडिया पहुंच जाता है, और एक दूसरे ढंग का नरेशन जहां जवाबदेही सरकार से होनी चाहिए, जो Urmilesh जी कह रहे हैं कि भाई वो जो सरकार से
हम्म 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 हाँ।
जी।
जुड़ी हुई सांसद हैं वो पूछ रही हैं कि महुआ मोइत्रा, मैं कह रही हूँ कि ये तो भूल जा रहे हैं लोग कि सरकार किसकी है, मोदी जी की सरकार है, AmitShah
हम्म हाँ। हम्म हम्म बिल्कुल
नहीं, लेकिन
जी गृह मंत्री
हाँ।
अभिसार, एक बड़ा प्रश्न ये उठता है, मैं किसी को गुनाहगार नहीं
हैं।
हम्म हम्म
ठहरा रहा हूँ, बिना जांच के किसी व्यक्ति को गुनाहगार नहीं कहा जा सकता, लेकिन यार सब पासवर्ड को लेकर इतनी हंगामा हो गया, महुआ महुआ मोइत्रा की मेंबरशिप चली गई, लेकिन ये पास इशू कराने पर जो प्रताप सिम्हा हैं, जो कर्नाटक से भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, मैं फिर कह रहा हूं कि उनका दोष नहीं हो सकता है, बिल्कुल नहीं, वो नहीं जानते होंगे कि कौन ये है, लेकिन सवाल यह है कि ये लोग उनके यहाँ पहुंचे कैसे, उनके दफ्तर से पास जारी कराने का रिकमेंडेशन कैसे मिल गया, क्या एक मामूली पड़ताल भी कराई गई, ये सवाल है।
हम्म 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 हम्म।
ये ये कोई सवाल नहीं उठा रहा है, ये सवाल कोई नहीं उठा रहा है।
मुझे मुझे पता है यहाँ क्या लग रहा है, मुझे यहाँ ये लग रहा है कि भारत के लिए, ये भारत की साख के लिए ये बहुत ही घातक है, क्योंकि देखिए एक तो नई संसद थी, वहां पर यह चीज होती है, एक तरह से पहला मुकम्मल सेशन यहां पर हो रहा है नई संसद में, यह चीज हो जाती है वो भी 13 दिसंबर को। और सबसे शॉकिंग जो तस्वीर सामने उभर कर आ रही थी, जिसको देखकर हमने बहुत उसका लुत्फ उठाया, उसके सामने अनुभव बस्सी का स्टैंड अप शो फेल है, कपिल शर्मा का कॉमेडी शो फेल है, मीडिया की जो हरकत थी, बाप रे, मैंने ऐसी तस्वीरें आज तक नहीं देखी। भाषा जो हो रहा था वहां पर, वो जिस तरह से दौड़ रहे थे, जिस तरह से वो एक दूसरे से भिड़ रहे थे, और सब आसपास के लोग जो थे वो उसे देख के हंस रहे थे, इन्हें तब भी शर्म नहीं आ रही थी कि तुम कर क्या रहे हो।
नहीं, और मुझे और मुझे लग रहा था ये कि ये इतनी बड़ी सुरक्षा चूक है जिसमें आप उसको लेकर एक कॉमिक शो कर रहे हैं।
हम्म हम्म
मुझे तो ये भी बड़ी हैरानी लगी कि अगर ये ओरिजिनल था जो वो हाथ में लिए हुए थे, जैसा कि बता रहे थे कि यही हमारे पास है, एक्सक्लूसिवली हमारे पास है, तो सबसे बड़ी बात कि ये एक एविडेंस था जो एविडेंस आपने आपने जी
हम्म हाँ हम्म अच्छा, by the way, by the way, by the way Bhasha, वो जो एविडेंस था वो उसके बाद न्यूज 18 यानी कि अंबानी के न्यूज चैनल के प्राइम टाइम में भी देखा गया।
जी, तो मैं कह रही हूँ कि ये जो एविडेंस है ये एविडेंस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए था, जिसके लिए दिल्ली पुलिस को और वहां की सुरक्षा को जवाब देना चाहिए कि ये जो एविडेंस था ये कैसे मीडिया के पास पहुंचा।
हाँ।
और उससे भी बड़ी बात, मीडिया में जो हाल है, जिस तरह से आज तक के जो महान तीरंदाज अंदाज में वो दौड़े, जैसे लग रहा था कि रिले रेस हो रही है, मुझे तो लग रहा था रिले रेस हो रही है, एक लेकर दूसरा भाग रहा है, दूसरा लेकर तीसरा भाग रहा है।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
और उस पर अगर मान लीजिए वहां पे जो लोग थे अभिसार, अगर वे ना दिखाते कि क्या हो रहा है तो शायद हमें पता ही ना चलता, क्योंकि ये तो वहां पे जो लोग खड़े होकर हंसकर मजाक उड़ा रहे थे उन्होंने वीडियो बनाया, और इससे दरअसल पता चलता है कि कितनी शर्मिंदगी वाली स्टेज पर मीडिया पहुंच चुका है।
हम्म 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 हम्म
तमाम स्टार एंकर्स, स्टार लोग वहां पे मौजूद थे जो धक्का मुक्की कर रहे हैं खाली ये बताने के लिए कि हमारे पास एक्सक्लूसिव है।
हम्म हम्म
तो ये इससे शर्मनाक पल मुझे लगता है मीडिया का। और उस जगह पर
और और अब आप जानते हैं Urmilesh जी, ऐसा कभी भी नहीं हुआ है। आपने और हमने 2014 से पहले की पत्रकारिता देखी है, जहां अगर कोई चूक होती थी आप सरकार को कटघरे में रखते थे। मगर साहब ये गजब का नैरेटिव है कि चंद घंटों में पूरे नैरेटिव को पलट दिया जाता है। उसमें Rahul Gandhi पर निशाना, आंदोलन जीवी आ सकते हैं, आज तक शायद अर्बन नक्सल भी आ जाएँगे। हाँ हाँ महुआ मोइत्रा का तो आप जिक्र कर, कर ही चुके हैं।
महुआ मोइत्रा।
तो मैंने पढ़ा कहीं कि वो सागर शर्मा भगत सिंह से बहुत इंस्पायर्ड थे, चे गुवेरा की वो बात करते थे। मेरे ख्याल से अगर वो भगत सिंह बनना चाहते थे तो 2014 से पहले करते तो लोग मान भी लेते। अब उनकी बड़ी त्रासदी ये होने वाली है कि उन्हें आज या कल में अर्बन नक्सल करार दिया जाएगा उन पर, उन्हें टारगेट करने के लिए।
देखो, ये बिल्कुल जिस तरह की बातचीत होती है आजकल मीडिया में, जिस तरह का डिस्कोर्स है, जिस तरह से एंकरिंग होती है, जिस तरह के रिपोर्टर्स दिखाई दे रहे हैं, मुझे तो लगता है कि पत्रकारिता का सत्यानाश हो चुका है पूरी तरह।
हम्म
पत्रकारिता इसको कहा ही नहीं जा सकता है। और जाहिर है कि ये एक मंशा से, एक योजना के साथ ये चीज़ें मीडिया में ले जाई जा रही हैं।
हम्म
ऐसा नहीं है कि मीडिया में काम करने वाले लोग ख़त्म हो गए हैं, बिल्कुल अभी भी न्यूज़ रूम में कुछ लोग तो हैं, लेकिन वो लाचार हैं।
हम्म
कई लोग मिलते हैं, कई बार यंग लड़के मिल जाते हैं, बोलते हैं साहब हम पत्रकारिता करना चाहते हैं, लेकिन पत्रकारिता का माहौल ही नहीं रह गया है देश में।
हम्म हम्म हम्म
तो अब जब देश में पत्रकारिता का माहौल नहीं रह गया है तो उसके लिए तो जाहिर है राजनीति दोषी है, सत्ता दोषी है, जिसने
जाहिर बिल्कुल। हम्म
और ये देखिए पूरा टूल किट है। मुझे लगता है जिस तरह से
हम्म
बिल्कुल
कल मीडिया की कवरेज थी, ये एक टूल किट था जो उनके पास पहुंचा था कि उन्हें कहां कहां जाना है। हम सब जानते हैं कि देश की राजधानी में किस तरह की कवरेज होती है। कोई संसद के भीतर संसद के स्ट्रक्चर को जो Urmilesh जी कह रहे हैं, हम सब लोग जो पार्लियामेंट कवर करते रहे हैं उसके बारे में बात करते रहे, तो उस पर एक प्रोग्राम नहीं हुआ अभी सर, एक प्रोग्राम नहीं।
हम्म हम्म
कोई बेसिक सवाल नहीं उठा।
सारा प्रोग्राम जो है इस बात पे था कि उनके घर में कैसे वो किसी आंदोलन, आप इंटरव्यूज देखिए कि वो क्या करती थी, किस आंदोलन से प्रभावित थी, तो पूरा टूल किट है।
हाँ हम्म हाँ। नहीं, आप जानते हैं मुझे क्या शॉकिंग लगा है? मुझे शॉकिंग लगा है उसके जरिए एक और मौका भारतीय जनता पार्टी द्वारा आंदोलन को क्रिमिनलाइज करना। यह वो देश है जिसने सत्याग्रह जैसा खूबसूरत शब्द इस दुनिया को दिया है, जिसने गांधी जैसी आवाज इस दुनिया को दी है। आज तुम आंदोलन उसे तुम क्रिमिनलाइज कर रहे हो। पूरी जो कवरेज थी, चाहे टूल किट जो कि जोशी जी का जारी किया होगा या फिर मीडिया ने जिस तरह से कवरेज की है। बहरहाल अब हम रुख करेंगे अपने दूसरे मुद्दे का, और दूसरा मुद्दा कौन सा है दोस्तों? मुख्यमंत्रियों का ऐलान हो गया है और यकीन मानिए दोस्तों, मध्य प्रदेश में जिस मुख्यमंत्री के नेतृत्व में 160 सीटें मिली वो नहीं, उनकी जगह मोहन यादव। छत्तीसगढ़ में विष्णु साई को बना दिया गया जो कि आदिवासी पृष्ठभूमि के हैं। उसी तरह से वसुंधरा राजे सिंधिया को दरकिनार करते हुए भजन लाल शर्मा राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। यानी कि प्रधानमंत्री NarendraModi सबको हैरत में डाल रहे हैं, आश्चर्यचकित कर रहे हैं। अब यह सवाल किया जा रहा है कि इसके जरिए पूरा जो भाजपा का नेतृत्व है वो प्रधानमंत्री के शब्द के सामने धराशायी हो गया, और यह सवाल किया जा रहा है कि क्या अगला नंबर मुख्यमंत्री आदित्यनाथ का भी हो सकता है, क्योंकि वो इकलौते ऐसे शख्स हैं जो प्रधानमंत्री और AmitShah के सामने टिके हुए हैं।
और न सिर्फ टिके हुए हैं बल्कि उनका और गुजरात लॉबी के बीच में जो द्वंद्व होता है उत्तर प्रदेश प्रशासन के अंदर, उसमें वो भारी भी साबित होते हैं। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँ भाषा।
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है, इसमें मोदी जी, मोदी जी और मोदी जी, यानी मैं ही हूं, मैं ही हूं, मैं ही हूं। प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री, सिर्फ एक चेहरा जो चुनाव प्रचार में हमने पांचों राज्यों में देखा था, मोदी जी के अलावा कोई नहीं। मुख्यमंत्री पद को भी वह एक रबड़ स्टैम्प के तौर पर, और ऐसा रबड़ स्टैम्प जो तीनों की आपने बात की, जहां सिर्फ नफरत, नफरत और गाली गलौज वाली भाषा करने वाले ये तीनों लोग हैं जो हमारे सामने हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि यकीनन ये एक किस्म से असुरक्षा भी बता रहा है प्रधानमंत्री NarendraModi और AmitShah को के अंदर जो है। आ, मगर असुरक्षा के साथ साथ ये ये भी प्रमाणित कर रहा है कि उनका शब्द ही उनका शासन है। वो बाहुबली फिल्म थी, उसका डायलॉग था मेरा वचन ही मेरा शासन है। इसमें थोड़ा सा मैं संशोधन कर रहा हूं कि प्रधानमंत्री के शब्द, उनका फरमान ही उनका शासन है और उसके सामने जितना भी लोकप्रिय मुख्यमंत्री हो वो धराशायी होता दिख रहा है। Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, अपने देश में जो डेमोक्रेसी का हाल है तो ये माना जाता है और बहुत सारे लोग मानते हैं इस देश में कि मौजूदा जो सत्ता है वो डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय कर रही है। तो अपने अंदर वो पार्टी डेमोक्रेसी कैसे मेंटेन कर सकती है? तो जो जो बाहर वो कर रहे हैं वो अपने पार्टी के अंदर भी कर रहे हैं। और ये बताता है कि विधायक दल में कोई विधायकों से मशविरा नहीं, ऊपर से आदेश, यहाँ तक कि कंसल्टेशन के लिए ये भी नहीं किया जाता है कि भाई विधायकों की राय इतनी विभाजित है तो आला कमान तय करे। पर्ची केवल आ जाती है, पर्ची केवल पढ़ दी जाती है। ये हाल मुख्यमंत्री चुनने का हो गया है।
वाकई ये अपने आप में कितनी अजीबोगरीब बात है कि आप पर्ची के जरिए फैसला कर रहे हैं। भाई ये लोकतंत्र है, विधायक को यह फैसला करना चाहिए कि किसे मुख्यमंत्री बनाया जाए। पर्ची के जरिए जो है वही चीज जो पार्टी के अंदर है Urmilesh जी, वही चीज दिखाई देती है हमें आ, आ, देश में भी। आप पर्ची के तौर पर फैसला कर रहे हैं, जो RSS का स्टाइल था अब वो पार्टी के अंदर है, पर्ची के जरिए फैसला किया जा रहा है। और आपने देखा होगा कि वसुंधरा राजे सिंधिया के होश उड़ गए थे, ShivrajsinghChouhan की चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई थी।
तो हम ये कह सकते हैं कि ये लोकतंत्र जो है पर्ची तंत्र में तब्दील हो गया है। I mean, आप जो है ये केवल <clears throat> अनायास नहीं हुआ है। मेरा ये मानना है कि RSS की पूरी की पूरी जो फिलॉसफी है वो डेमोक्रेसी के बिल्कुल निषेध है, उसका एंटी है। क्योंकि डेमोक्रेसी में विश्वास नहीं करते हैं, वो जनता नहीं कहते, अवाम नहीं कहते, वो हमेशा प्रजा कहते हैं। उनके दिमाग में हमेशा रहता है कि प्रजा और राजा। और यही कारण है कि JammuKashmir का आ, में आप देखिए वो मोरारकी के पक्ष में थे, वो महाराजा हरि सिंह के पक्ष में थे।
हम्म।
उस दौर में जब एक्सेशन का इंस्ट्रूमेंट साइन अभी नहीं हुआ था, वो चाहते थे कि यहाँ पर राज बने, वो भारत से अलग रहे, पाकिस्तान से अलग रहे और वो एक राज की तरह रहे जैसे उनका राज बने। ठीक वही स्थिति आज भारत में है कि वो जनता को, विधायक तंत्र को, सदस्यों को कोई मतलब ही नहीं है, जो राजा चाहेगा। राजा दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, कोई एक एक राजा RSS में बैठे, एक राजा यहाँ बैठे, जो तय करना हो करेंगे।
ठीक है। हम्म। आपने एक दिलचस्प बात का जिक्र किया कि इनमें से कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका एक नफरती इतिहास है, और आपने देखा होगा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जैसी बनते तो पहला फरमान क्या होता है? लाउड स्पीकर्स बंद कर देना, खुले में मांसाहार जो है उसको बंद कर देना।
खुले में बेच नहीं सकते आप।
और स्वाभाविक सी बात है, इसके जरिए क्या निशाना है? कोई शिक्षा की बात नहीं, कोई सकारात्मक मुद्दों की बात नहीं। और पहली चीज, यानी इनको भी ये लगता है कि भैया अगर मुझे अपना अपना वजूद स्थापित करना है, अपनी उपस्थिति दर्ज करनी है, तो यही तमाम चीजें मैं कर सकता हूं। मेरा दूसरा कहना है, क्या इनको लाया भी इसलिए गया है ताकि जो बचे कुछ दिन है, तीन चार महीने बचे, उसके जरिए एक कट्टर किस्म की चीज जो है वो इन तमाम राज्यों में फैलाई जाए, जिसके जरिए वोट का रास्ता आसान हो जाता है?
क्योंकि देखिए ये बात बिल्कुल सही है अभिसार कि इन तीनों को छत्तीसगढ़ वाले जो बने हैं, साई जी बने हैं, हम्म। उनकी भी वीडियो सामने हैं, जिस ऑडियो सामने आए हैं जिसमें वो मतलब लगातार अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, बाकायदा, मतलब वो भाषा हम यहाँ पर बोल भी नहीं सकते हैं जो वो सामने आई है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो दो चीजें इन्होंने की हैं।
हम्म।
आपने पर्ची तंत्र की बात की, मैं कह रही ये मोदी तंत्र है, यानी सिर्फ मेरा चेहरा रहेगा, मैं चुनाव जिता के लाऊंगा और उसके बाद जिसको मैं सोचूंगा, जो मेरे हिसाब से चल सकता है उसको सामने रख दूंगा। और यहाँ तीन राज्यों में तो इस तरह के चेहरे हैं अभिसार कि अगर मैंने जो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से बातचीत की, वे भी बता रहे हैं कि इन्होंने इससे पहले कुछ किया हो।
हम्म।
एक तो जनाब पहली बार ही विधायक बने हैं, तो इनका तो कोई इतिहास ही नहीं है इससे पहले कि उन्होंने कोई अपने इलाके को भी मैनेज किया हो।
पहली बार विधायक हैं, हाँ।
मकसद बिल्कुल साफ है कि यहां पर यह डिसाइड करना है कि सिर्फ हिंदू मुसलमान करके एक बड़े पैमाने पे तनाव को बिल्डअप करना है, क्योंकि ये तीनों राज्य बहुत अहम है 2024 के लिए, एजेंडा सेटिंग के लिए, और साथ ही साथ जो भी छोटे मोटे चैलेंज हैं, आप देखिए इन तीनों के चुनाव के साथ वो सारे चैलेंज खत्म होते हैं और हम सब जानते हैं इसका एक चिलिंग इंपैक्ट उत्तर प्रदेश की राजनीति में पड़ना शुरू हो गया है अगर आप ब्यूरोक्रेट से बात करें तो।
हम्म। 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 मैं यहां अब चूंकि आपने उत्तर प्रदेश का जिक्र किया, मैं उसे बाद में लाने वाला था, मगर चूंकि आप कर चुकी हैं यहां पे, Urmilesh जी, आपको लगता है कि अब अगला कदम जो है, अगला निशाना मुख्यमंत्री आदित्यनाथ पर हो सकता है? क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं, एक एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की थी मोदी जी ने, अरविंद शर्मा को भेजा था, फॉर्मर आईएएस, उनको पूरी तरह से साफ कर दिया मुख्यमंत्री आदित्यनाथ ने। उन्हें काफी दिनों तक तो दफ्तर ही नहीं मिला, बाहर खड़े रखा जाता था उन्हें। तो गुजरात लॉबी उन पर हावी नहीं हो पाई और गुजरात लॉबी में वो कस, बिल्कुल कसमसाहट है मुख्यमंत्री आदित्यनाथ को लेकर। क्या आपको लगता है कि अगला कदम या अगला निशाना मुख्यमंत्री आदित्यनाथ हो सकता है, या उनका रसूख इतना है, मठ से जो उन्हें जनादेश मिला है वो इतना मजबूत है और उनका भगवादारी जो वेशभूषा वो इतना मजबूत है कि उन्हें छू नहीं सकते प्रधानमंत्री NarendraModi?
देखिए, इसका जवाब मैं तुरंत देता हूँ, लेकिन इसके पहले एक दो लाइन आपके पिछले सवाल से उठे सवाल विमर्श को लेकर है। देखिए, मुझे लगता है कि आदिवासी और पिछड़े वर्ग से जो मुख्यमंत्री बनाए गए हैं इस बार मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में, उसके पीछे एक राजनीति है RSS BJP की, कि जिस तरह का वो हिंदुत्वीकरण चाहते हैं समाज में, उसका विरोध सबसे अधिक कहाँ है इनके शासन को लेकर? वो दलितों में है, पिछड़ों में है, आदिवासियों में है। तो इनके बीच से एक नेता उठाना, सत्ता पर उसको काबिज करना, अपनी राजनीति की सारी की सारी जो है वो अपनी राजनीति चलाना उनके जरिए, सो that कि उनके समाजों में
हालाँकि मैं आपसे इतना इत्तेफाक नहीं रखता हूँ कि विरोध पिछड़े वर्ग और दलित में, क्योंकि जो उनका मिलिटेंट फोर्स है जमीन पर वो भी इन्हीं समुदायों से आता है।
नहीं नहीं है, नहीं है, मैं मैं वही आपको बताने जा रहा हूं, ये ये सही नहीं है।
बिल्कुल आता है। हम्म हम्म।
सबसे अधिक हाँ हाँ एक एक सेकंड, मैं मैं इसको कंक्लूड कर रहा हूँ।
चलिए मैं उस मुद्दे पर आइए जब संबोधित करता हूं कि मुद्दा भटक जाएगा। हाँ हाँ
देखिए, इसमें सबसे अधिक विरोध आज भी सत्ता का जो है वो दलित, पिछड़े और आदिवासियों में है।
ठीक है, ठीक है।
इसको काउंटर करने के लिए उन्होंने उन्हीं वर्गों से अपने नेता खड़े कर रहे हैं जो उनकी पसंद नहीं है।
नहीं, अगर विरोध होता तो इतने व्यापक पैमाने पर आपको जनादेश कैसे मिलता? सिर्फ अगड़ी जातियों के आधार पर थोड़ा ना मिलता जनादेश।
जनादेश इसलिए मिल रहा है नेताओं के जरिए। In no no no, they are working very hard in in these masses. इस तरह के इस तरह के समाजों में वो बहुत मेहनत कर रहे हैं।
ठीक है।
जी जी।
भाषा, जो मैंने सवाल पूछा था कि यूपी क्या अगला निशाना हो सकता
योगी महाराज,
देखिए, मुझे लगता है कि हाँ बिल्कुल, मेरा मानना यह है कि जो मोदी तंत्र है और जो फेडरल स्ट्रक्चर संघीय ढांचे पर हावी है, उसमें कोई भी बचने वाला नहीं है, चाहे वो योगी जी भी हों।
है, YogiAdityanath अगला निशाना हो सकते हैं?
और इसकी मिसाल आपको बनारस से मिलती है। बनारस जिस तरह से बिल्कुल केंद्र से, मोदी से और उनके तमाम तंत्र से ऑपरेट हो रहा है, पूरा जो ऑपरेशन चल रहा है इंक्लूडिंग Ayodhya. मैं यहाँ Ayodhya का जिक्र जरूर करना चाहूंगी, इस पर हम आगे भी बातचीत करेंगे।
हम्म
Ayodhya का जो पूरा भव्य दिव्य आयोजन हो रहा है वह केंद्रित है मोदी जी पर, मोदी जी पर।
बिल्कुल,
RamMandir यानी मोदी जी हैं, ध्यान रखिए, वही दिखाई देगा।
और 22 को भी वही दिखाई देंगे। मैं मैं जो मुद्दा, मगर मैं आपसे कह रहा हूं, पूछना चाहता हूं कि क्या मुख्यमंत्री आदित्यनाथ की तरफ से ब्लोबैक हो सकता है? और आप किसी और मुद्दे पर मत जाइएगा, इसी पर रहिएगा।
देखिए, योगी योगी महाराज को इतनी आसानी से आप सत्ता से अपदस्थ नहीं कर सकते, क्योंकि उनके पास पूर्वांचल में न केवल धार्मिक ताकत है बल्कि उनके पास राजनीतिक ताकत भी है।
हम्म
2009 में वो पहले व्यक्ति थे उत्तर भारत से जिन्होंने BJP के आला कमान को चुनौती दी थी कि अगर आप मुझे मुख्यमंत्री नहीं बनाएंगे अगली बार तो हम आपके खिलाफ खड़े हो जाएंगे, हम पार्टी को विभाजित कर देंगे। उन्होंने एक संगठन को खड़ा करके और उसको काफी स्थापित किया।
हम्म हालाँकि हालाँकि Urmilesh जी, मैं यहां पे एक चीज आपको याद दिलाना चाहूंगा कि आपको याद होगा कुछ सालों पहले जिस पर मीडिया ने बहुत ज़्यादा कवरेज नहीं की थी, करीब 200 तक भाजपा के विधायकों ने धरना दिया था यूपी विधानसभा में, सब मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के खिलाफ थे।
एब्सोल्यूट
तो यह भी तो एक पहलू है, क्या इतने लोकप्रिय हैं मुख्यमंत्री आदित्यनाथ अपने विधायकों में?
आप देखिए, लोग क्या आप समझते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में जो मुख्यमंत्री होते हैं वो लोकप्रिय होते हैं? बिल्कुल नहीं होते हैं।
हम्म
सवाल इस बात का है कि जो नीतियाँ उनकी हैं वो लोकप्रिय उनको नहीं रहने देती हैं, लेकिन through media, through political mobilisation जो उनकी पार्टी का है, संघ का है, उसके जरिए उनको एक तरह से वरदहस्त प्राप्त हो जाता है कि आप काम कीजिए।
ठीक है,
कुछ एक अगर हलकों में छोड़ दिया जाए तो ShivrajsinghChouhan BJP के मुख्यमंत्रियों में ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर रहे थे और समाजों में
देखिए
हाँ ठीक है, हम्म बिल्कुल, हम्म
अपने कार्यक्रमों के जरिए, जैसे अशोक गहलोत कर रहे थे अपने राजस्थान में Congress की, Congress के मुख्यमंत्री के तौर पे। लेकिन योगी महाराज की असल ताकत जो है वो वही है जो RSS की ताकत है।
देखिए, इसीलिए मुझे लगता है कि जो अब रियल चैलेंज विद इन BJP रह गया है वो योगी जी का चेहरा है, बाकी तीन लोग तो साइड लाइन हो गए हैं। खासतौर से अगर आप वसुंधरा की बात कीजिए और शिवराज जी की बात कीजिए तो निश्चित तौर पर, और इनको भी हटाने में ऐसा नहीं हुआ कि बीच में हटा दिया गया है, चुनाव हुआ, चुनाव के बाद मतलब फिफ्टी फोर सीट्स मध्य प्रदेश में ज्यादा आई हैं, हम ये नहीं भूलें, उसके बाद भी शिवराज नहीं बने।
हम्म हम्म
तो हमें ये प्रिडिक्ट करने, मुझे लगता है हम लोग यहाँ पे नहीं कर सकते हैं कि कैसे करेंगे, क्या करेंगे। चैलेंज है और यह चैलेंज किस तरह से डील करेंगे, यह Ayodhya के जो दिव्य दर्शन हमें होंगे, जो पूरा आयोजन हो रहा है, उसके जरिए भी हम इसे भाप सकते हैं।
क्योंकि आपको याद है चंपक राय बोल चुके हैं कि भैया कोई भी संवैधानिक पद पर बैठा व्यक्ति उस दिन ना आवे।
जी
हालाँकि संवैधानिक पद पर मोदी जी भी हैं, मगर उनका साफ कहना था कोई मुख्यमंत्री वहाँ ना पहुँचे।
जी।
तो वो जो उनका लहजा था उससे स्पष्ट हो गया कि 22 जनवरी को सिर्फ और सिर्फ मोदी जी।
मोदी, तो शो कैसा रहेगा, और निश्चित तौर पर उनको 2024 तो चाहिए ही चाहिए, तो 2024 तक तो योगी जी वहाँ पर हैं ही, ये तो हम मान ही के चल रहे हैं।
हम्म चलिए, और अब हम रुक करते हैं एक और अहम खबर का। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाता है धारा 370 पर। उस मुद्दे को लेकर भारतीय जनता पार्टी हमलावर हो जाती है, नेहरू के बारे में चीजें बोल, चीजें बोलनी शुरू करती हैं। और यह ना भूलें कि 22 जनवरी को RamMandir का भी उद्घाटन हो रहा है। ये जब ये दोनों मुद्दे मिला दिए जाते हैं तो अपने आप में ये एक राजनीति की ओर इशारा करते हैं। क्या इस मुद्दे का पंच बताएँगे Urmilesh?
देखिए, 370 भारतीय जनता पार्टी के लिए हाल के वर्षों में कश्मीर में नहीं बल्कि कश्मीर के बाहर शेष भारत में सांप्रदायिक स्तर पर मोबिलाइजेशन का एक जरिया रहा है, क्योंकि 370 में कुछ बचा नहीं रहा है। अगर उसकी आप 90% उसके प्रावधानों को देखिए, वो ऑलरेडी Congress रिजीम में बहुत पहले खत्म किए जा चुके थे और हार्डली 10% चीजें बची थी। आप उनके जरिए लाठी पीट रहे हो कि देखो जी हमने सांप मार दिया, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, तो ये फालतू बात है। मोबिलाइजेशन का वो एक जरिया रहा है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, एक बात बिल्कुल साफ है, BJP RSS का जो एजेंडा है उस पर मुहर है यह फैसला, और इसे लेकर बहुत बड़े पैमाने पर RSS और भारतीय जनता पार्टी ने इस संसद में भी तैयारी शुरू कर दी है। 2024 में इसका असर दिखेगा और जिस तरह से JammuKashmir को लेकर दो कानून जो पारित हुए हैं वह बता रहे हैं कि आने वाले दिन और ज्यादा घाटी के लिए मुश्किल वाले होंगे, क्योंकि जम्मू को ज्यादा रिप्रेजेंटेशन मिल रहा है। लिहाजा 2024 में 370 की विजय गाथा भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी के लिए एक अहम कारण बनेगी और उसे वो इस्तेमाल करेंगे। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि एक तरफ धारा 370 पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला, दूसरी तरफ RamMandir को लेकर जो उग्र तेवर अपनाए जाएँगे, जिसका ट्रेलर हमें अभी से दिखाई देता है अलग-अलग बयानों के जरिए, चाहे वो चुनाव में AmitShah का बयान हो, प्रधानमंत्री का बयान हो, YogiAdityanath का बयान हो, तो ये जब दोनों चीजें एक साथ मिल जाती हैं तो ये किस्म की अभेद्य राजनीति बन जाती है और विपक्ष के लिए बहुत बड़ी चुनौती, वो इसका कैसे सामना करेंगे इसके लिए उन्हें सोचना पड़ेगा। तो आपको लग रहा है एक तरह से भाषा कि जिसे कहते हैं ना मिलिटेंट नेशनलिज्म, ये और उग्र होने वाला है। धारा 370, फिर उसके साथ जब आप RamMandir के उद्घाटन की बात करते हैं, भाई हम उनको लेकर आएँगे जो रामलला को लेकर आए, तो ये जब दोनों चीजें मिल जाती हैं तो विपक्ष के पास क्या विकल्प रह जाता है भाषा ऐसे में?
देखिए, विपक्ष के पास इस समय इन दोनों से निपटने का फिलहाल कोई एक पुख्ता ना एजेंडा दिखाई दे रहा है, ना उस तरह की एकता दिखाई दे रही है। और 370 पे जो चर्चा हम कर रहे हैं वो इसलिए भी अहम है क्योंकि Ayodhya फैसले के बाद 370 वाला जो फैसला है, एक क्रम पूरा, सर्कल पूरा होता है। और फाली एस नरीमन जो कानूनविद हैं विश्वविख्यात, उनका कहना बिल्कुल साफ है कि कोर्ट से इससे ज्यादा कोई उम्मीद थी नहीं।
हम्म हम्म
कपिल सिब्बल ने भी कहा कि कुछ लड़ाइयां हारने के लिए ही लड़ी जाती हैं।
बिल्कुल, उन्होंने ट्वीट पहले ही कर दिया था, फैसले से पहले ही ट्वीट कर दिया था।
हाँ हाँ, तो फैसले से पहले कर लिया। और कश्मीर में जितने लोगों से हमने बातचीत की है वो सब बता रहे थे कि इसी तरह से होगा। दिक्कत इस बात की है कि जो एजेंडा सेटिंग भारतीय जनता पार्टी या यूं कहिए कि मोदी तंत्र करना चाहते हैं उसी तरह से चल रहा है। इसका काट करने के लिए जिस तरह की तैयारी विपक्ष की होनी चाहिए, फिलहाल विपक्ष बिखरा हुआ, घबराया हुआ, क्योंकि सारे तंत्र इस समय मोदी जी के पक्ष में हैं और 370 को प्रचार प्रसार वो पहले ही कर चुके हैं।
हम्म हम्म
और यह दो तमगे होंगे, एक तरफ Ayodhya होगा रामलला और एक तरफ 370 होगा।
Urmilesh जी, मैं बार बार जो मिलिटेंट नेशनलिज्म की बात कर रहा हूं, यानी कि उग्र राष्ट्रवाद की बात कर रहा हूं, उसकी हमें झलक मिलती है। भाई आप नेहरू को लगातार गाली दे रहे हैं और उनमें से अधिकतर जो AmitShah के बयान हैं वो तथ्यों पर आधारित नहीं है। इसके अलावा जिस तरह से उमर अब्दुल्ला को नजरबंद करके रखा गया था, ताला लगा के रखा गया था, यह भी सांकेतिक तौर पर कुछ कह रहा है। जब हम दोनों चीजों को जोड़ते हैं तो भविष्य की राजनीति की ओर एक इशारा मिल जाता है, हमें संकेत मिल जाता है।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और देखिए 370 <clears throat> को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसका जो सबसे निगेटिव या सबसे चिंताजनक जो पार्ट है वो ये कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने 370 पर जो कहा वो तो आप लोग सभी कह रहे हैं कि अप्रत्याशित सा था, लोग पहले ही समझ रहे थे कि क्या, हम उस पर भी नहीं जाएंगे कि कोर्ट के बारे में कोई अंदाज लगाया जाए, लेकिन जो उन्होंने याचिका का एक दूसरा पहलू था जो बहुत महत्वपूर्ण था वो ये था कि राज्य का विभाजन क्या केंद्र बिना किसी मशवरे के कर सकता है राज्य के?
हम्म। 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 हम्म।
ये बहुत बड़ा मसला है क्योंकि तमिलनाडु को कल आप बांट दीजिए, कब कर्नाटक को कोई बांट देगा।
हम्म। नहीं, मैं, मैं एक चीज यहां जोड़ना चाहता हूं। कल्पना कीजिए कल को बिहार में, बिहार में भाजपा सत्ता में नहीं आती अगले चुनाव में, तो वो बिहार के बारे में, बिहार को तोड़, मतलब बिहार को अलग अलग स्टेट्स में इस तरह से डिवाइड कर दें।
उस पर उस पर सुप्रीम कोर्ट, हाँ। नहीं नहीं, ये बहुत खतरनाक, और मुझे लगता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट को उस पर जरूर अपनी ओपिनियन देनी चाहिए थी। ये देश के एक स्वतंत्र नागरिक के तौर पे अभी भी स्वतंत्र हम हैं, तो इस नाते हमें ऐसा लगता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट को इसको नहीं छोड़ना चाहिए था सरकार पर, इसको स्वयं अपने ऊपर लेकर इस पर कमेंट करना चाहिए थी।
हम्म। चलिए, हम्म, ठीक है,
याचिका का पार्ट है ये। तो एक तो ये पहलू मुझे ऑन रिकॉर्ड आपके इस कार्यक्रम में जरूर कहना था। दूसरी बात जो आप पूछ रहे हैं कि देखिए अभी जो हालात हैं कि विकल्प की जो ताकतें हैं वो इस पूरी तैयारी जो भारतीय जनता पार्टी की है 2024 के लिए, उसको वाकई उसका आकलन वो नहीं कर पा रही हैं कि कितनी जबरदस्त तैयारी है।
बहुत,
और कांग्रेसी जो तीनों मुख्यमंत्री, सॉरी ये वन टू थ्री, दो दो मुख्यमंत्री तीन राज्यों में, ये दोनों मुख्यमंत्रियों का जो प्रयोग है शासन का, वो बताता है कि हिंदी भाषी क्षेत्रों में कांग्रेसी मुख्यमंत्री, कांग्रेसी शासन पूरी तरह विफल हो जाता है पांच साल शासन करने के बाद।
हम्म,
दक्षिण का प्रयोग बिल्कुल डिफरेंट है। अब आप देखिए, भले पांच साल सरकार उनकी नहीं थी पीछे, लेकिन सीतारमैया और डी शिव कुमार की सरकार पर आप नहीं कह सकते कि वो काम नहीं करना चाहते या काम नहीं करते, वो मुकाबला कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी से, RSS की politics से, जबकि ये दोनों राज्यों में, राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में, उस तरह से मुकाबला नहीं किया गया और सॉफ्ट हिंदुत्व की politics को लेकर
नहीं, ये तो बहुत दूर की बात है भाषा,
जी जी जी
आगे चला गया।
दिक्कत यहां, यहां तो जवाबदेही नहीं।
जी मैं तो दूसरी बात, मैं एक खाली आपसे कहूंगी, जो आप कह रहे हैं उस मुद्दे पर फोकस रखना बहुत जरूरी है कि जो मिलिटेंट हिंदुइज्म की तरफ देश बढ़ रहा है और पूरी राजनीति बढ़ रही है, इसका सीधा कनेक्शन 2025 से भी है, क्योंकि 2025 में RSS के 100 साल पूरे हो रहे हैं।
बहुत संक्षिप्त में आखिरी से, हाँ हाँ,
एक जो बहुत लंबा सपना है जिसको लेकर नीचे तक काम है, और जो तीन मुख्यमंत्री लाए गए हैं वो लगातार इस पर बोलते रहे हैं, हिंदू राष्ट्र को लेकर, जिस तरह से पूरा अनकॉन्स्टिट्यूशनल आप मीट बैन कर देते हैं, बिक्री पर रोक देते हैं, यानी एजेंडा बिल्कुल साफ है 2024 का, मिलिटेंट नेशनलिज्म विद इस तरह के तमाम जो उपकरण हैं उनके पास, और जिसमें उनके पास 370 पर एक दूसरे ढंग की विजय गाथा है कि हमने 50 साल पहले शुरू किया था काम और आज देखिए हम यहां तक ले आए।
हम्म। हम्म। ठीक है। चलिए।
और ये जमीन पर महसूस होता है इस चुनाव कवरेज में। जब मैं बात कर रही थी लोगों से तो लोगों ने कहा देखिए कश्मीर को तो ठिकाने लगा दिया, वहां पे तो आज हम जा सकते हैं, वहां पे आज हम ये कर सकते हैं, यानी मैसेज वो नीचे तक ले जा रहे हैं। बहुत काम करने की जरूरत है अपना अल्टरनेटिव नैरेटिव बिल्डअप करने के लिए विपक्ष को।
बहुत बहुत शुक्रिया Urmilesh जी और भाषा आप दोनों का India Ki Baat में। बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।